हाई एवरिवान वेलकम टो ग्लोबल ऑनलाइन दिस इस अंकीता सूथ तो एंटिये यूजिसने 2023 पेपर वन प्रेपरेशन के सूपर फास्ट रिविजिन सेशन में आज हम डिसकस करने वाले हैं यूनिट नंबर 10 जिसका नाम है हाईर एजुकेशन सिस्टम यानि की उच्चे शिक्षा प्रणाली ये यूनिट बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है और वन आर के अंदर इस कंप्लीट यूनिट को मैं आपको कवर कराऊंगी साथ ही मैं आपको 100% इशुरिटी देती हूँ कि इस वीडियो के अलावा आपको हाईर एजुकेशन सिस्टम का कहीं से भी कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है तो डारेक्ली बढ़ते हैं अपने सेशन की और जिसमें सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि इंडिया में हाईर एजुकेशन सिस्टम किस तरह से अभी काम करता है और पहले कैसे काम करता था तो इंडिया में हाईर एजुकेशन सिस्टम का नियंतरित और प्रशासित रखने के लिए University Grant Commission यानि की UGC का निर्मान हुआ है किसी भी चीज़ को higher education में control करना है या administer करना है तो उसके responsibility UGC की है इस complete video lecture में हम लोग UGC के बारे में पढ़ेंगे और भी जो commissions है, policies हैं जो government of India ने बनाई है higher education को बहतर बनाने के लिए जो की हर साल exam में पूशी जाती है, हम वो भी discuss करेंगे उसके साथ ही आजादी से पहले पुराने जमाने में प्राचीन काल में, इंडिया में education कैसे हुआ करती थी वहां से हम शुरू करेंगे जो की बहुत ही जादा important topic है examination के लिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं education in ancient India यानि की प्राचीन भारत की शिक्षा से प्राचीन भारत की शिक्षा में इसको पांच हिस्सों में डिवाइड किया गया है जिसमें की पहला है Vedic period यानि की Vedic काल जो की 1000 इसा पुरुव से लेकर के 600 इसा पुरुव के बीच में आता है जो की 600 इसा पुरुव से 1200 इसा पुरुव के बीच में आता है दीसरा आता है Mediative period यानि की मध्यकाल उसके बाद आता है Pre-Independence India यानि की British India जिसको बोलते हैं जो की आजादी से बिलकुल पहले का समय था Then we have Post-Independence India यानि की आजादी के बाद 1947 के बाद education इंडिया की education में क्या-क्या बदलाव आए है ये सब चीजे हम one by one सबसे पहले discuss करेंगे और मैं आपको बता दूँ कि इस topic में से दो से चार question हर साल हर shift में जरूर पूछे जाते हैं सबसे पहले वेदिकाल से शुरू करते हैं वेदिकाल में क्या होता था teacher और student नहीं होते थे उस समय गुरू और शिश्य हुआ करते थे ठीक है गुरू और शिश्य हुआ करते थे school, university, college भी नहीं होते थे उस समय गुरू कुल हुआ करते थे तो गुरू कुल में कैसे पढ़ाया जाता था उस पे जाने से पहले मैं आपको बता दूँ कि NTA Udicinate Paper 2 की preparation के लिए complete study material हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें आपको full syllabus notes and most expected MCQs की series मिलेगी paper 2 के 10 units इसमें cover होंगे जो कि आपको upcoming examination में बहुत मदद करेंगे and MCQ series में हमने most expected and repeated topics को भी cover किया है जो कि exam में आसटेस पूछे जाते हैं and ये MCQ series आपको interview process को qualify करने में भी बहुत मदद करती है तो आपके सामने जो भी subjects की list है उसको देखिए and screen पर दिये गए किसे भी एक number पर WhatsApp की मदद से easily आप लोग contact कर सकते हो जनरलीज की fee है 1600 रुपीज लेकिन मैं आपको आज देती हूँ flat 20% off यानि की इसके लिए आपको pay करना है सिरफ और सिरफ 1280 रुपीज जिसको आप लोग lifetime के लिए use करके अपने dream की और बढ़ सकते हो इसके साथ ही वापस बढ़ती है topic की और जिसमें हम बात कर रहे थे वेदिक period की बारे में correct? so वेदिक period में ठीकें, यहाँ पे क्या होता है देखो वेदिक period वेदिक period में मैंने आप लोगों को जैसे की बताया गुरु कुल होते थे गुरु मतलब teacher कुल मतलब घर यहाँ पे जो शिश्य होते थे यहाँ पे जो शिश्य होते थे वो गुरु कुल में जाकर के रहते थे जैसे आज की समय में बच्चे hostel में जाकर के रहते पढ़ते हैं वैसे ही शिष्य गुरुकुल में जाके पढ़ते थे और वहाँ पे बच्चों को क्या पढ़ाया जाता था? वहाँ पे बच्चों को वेद के बारे में बताया जाता था तो सबसे important point यहाँ पे है वेदाज वेदाज essentially means knowledge वेद का मतलब होता है knowledge जो की हमें हमारी संस्कृती हमारे हर चीज के बारे में बताते हैं सो total हमारे पास कितने वेद होते हैं? total हमारे पास 4 वेद होते हैं पहला वेद है Rig VED R.I.G. ठीक है? Hindi Medium Students के लिए भी सेम रहेगा पहला वेद है Rig VED दूसरा वेद है Yajur VED तीसरा वेद आता है अधर्व वेद दिन वी हैव साम वेद साम वेद ठीक है? यह चार वेद थे जो की वेदिक पीरियड में पढ़ाय जाते थे इसके अलावा यहां पे और क्या करवाया जाता था? यहां पे पढ़ाया जाता था वेदंगाज के बारे में टोल नमबर भी आपको याद रखना है वेदंगाज के बारे में बताया जाता था जो की हमारे पास चार होते हैं कौन-कौन से वेदंगाज होते हैं? पहला आता है phonetics दूसरा आता है grammar यानि कि व्याकरण के बारे में इसमें बताया जाता था तीसरा आ जाता है Matrix इसमें Basic Calculation Basic Mathematics आता था और उसके बाद चौथा आ जाता है Ritualistic Knowledge यानि कि जो भी हमारे संस्कृती से related ज्यान होता है कि अपनी संस्कृती को कैसे maintain रखना है उसको आगे वाली generation को कैसे बढ़ाना है बताना है ये आता था एक additional चीज इसमें आड़ की गई थी वो है Astronomy जैसे कि आपने Astronomy सुना होगा जो भविश्य बताते हैं या जो समय important काल ये सब चीज़े बताते हैं तो वेदांगास भी इसके अंदर आते थे उसके बाद वेदिक पीरिएड में students को क्या करवाया जाता था उपनिशद पढ़ाय जाते थे उपनिशद पढ़ाय जाते थे तो टोकल कितने उपनिशद होते हैं 108 उपनिशद होते हैं उसके नाम यहाँ पर मैं आपको नहीं बता रही हूँ बस आप नमबर यादर दीजे दिन इसमें बताया जाता था Darshan Shastra So Darshan Shastra के अंदर कौन सी चीज आती थी इसके अंदर आ जाता था Nyae उसके बाद आता था Yoga उसके बाद इसमें आता था Mimamsa then we have Vedantas Vedantas जिसको आप Vedanta के नाम से जानते हो उसके बाद आ जाता था इसमे, Vaisesika ये सभी चीज़े हमने लॉजिकल रीसनिंग में भी पढ़ी है अगर आपको याद है तो आप मुझे कॉमेंट करके बता दीजिए उसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ पढ़ाई जाती है जिसको बोला जाता है भगवत गीता आप लोगोंने जरूर भगवत गीता के बारे में सुना होगा सो वेदिक काल में बच्चों को भगवत गीता भी पढ़ाई जाती थी जब वो गुरुकुल में रहते थे इस समय में क्या होता था इस समय में एक एज निमिट बच्चों की रखी जाती थी कि अगर कोई बच्चा 5 साल का है 5 साल तक की एज तक उनको basic चीज़े बताई जाती थी इस पांस साल के बाद उनको एक formal education शुरू करवा दी जाती थी एंड उस formal education के लिए एक ceremony होती थी जिस ceremony को बोला जाता था उपने आया ठीक है उपने आया को अगर हम English में बोलें तो initiation इसका नाम दिया जाता है ठीक है ये ceremony होती थी कि बच्चा 5 साल का हो गया है और अब उसको formal education दी जाएगी correct so I hope यहां तक के concepts आपके बिल्कुल clear हो चुके है next students यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज और बता देना चाहती हूँ जो भी topics हम इस one hour session में करते हैं आपको अगर लगता है कि आप उसको test करना चाहते हूँ कि आपके concept clear है कि नहीं उसके लिए हम एक free evaluation test आपके लिए लेकर आए हैं जो कि हमारे app global online पे आपको मिलेगा free में आप इस app को download कर सकते हो link description box में है app download करने के बाद UGCnet paper one crash course में जाएगे then content section पे जाओगे तो आपको unit wise folder मिल जाएगे syllabus के according जिसमें unit का free test आप लेना चाहते हो उस unit के folder के अंदर जाओगे तो आपको यह यहाँ पर दिख जाएगा इसको try करके आप अपना score चेक कर सकते हो अपने concept clarity को आप यहाँ पर चेक कर सकते हो तो यह हमने यहाँ पर बात की थी वेदिक period की इसके अलावा अब दूसरा period है Buddhist period जो की बहुत जादा important है so Buddhist period पर भी जाने से पहले मैं आप लोगों को यह बता देना चाहती हूँ कि जो वेद होते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि total हमारे पास चार वेद होते हैं इन सभी वेद को characterize किया गया है जो की important है कि कौन से वेद के अंदर कौन सी चीज होती है एक्जाम में जरूर पूछा जाएगा तो सबसे पहला वेद है हमारे पास Rig Veda Rig Veda को बोला जाता है collection of lyrics collection of lyrics ठीक है इस वेद के अंदर किन किन चीज़ों को cover किया गया है इस वेद के अंदर सबसे पहले ये सबसे पुराना वेद है जिसके अंदर इतने जादा lyrics होते है और इसमें हमारे पास total 10 mandals है एक्जाम में ये पूछा गया है कि Rig Veda के अंदर कितने mandal है तो इसके अंदर total 10 mandal है उसके बाद फिर दूसरा वेद आ जाता है इस वेद का नाम है साम वेद साम वेद साम वेद के अंदर क्या है साम वेद को बोला जाता है Book of Chants आप लोगों को इसका मतलब है कि मंत्र इसके अंदर लिखे हुए है जितने भी आप लोग उने मंत्र सुने हैं चाहे हम गायतरी मंत्र की बात करें या हम किसी भी मंत्र की बात करें वो सारे साम वेद के अंदर लिखे गए हैं इस वेद में टोटल 1, 5, 4, 9 वर्सेज हैं इसको आप डारेक्ली याद रख सकते हो नमपर्स को ठीके और साथ ही इसमें इंडियन म्यूजिक के बारे में भी लिखा हुआ है ठीकें इंडियन म्यूजिक के जो भी सरगम है सारे गामा पाई आपने सुना होगा वो सारे साम वेद के अंदर लिखे गए हैं इसके अलावा इसमें क्या है? It is only in verse वो important नहीं है अब हम directly बढ़ते हैं तीसरे वेद की और तीसरा वेद है हमारे पास यजुर वेद तीसरा है यजुर वेद तीसरा है यजुर वेद को बोला गया है Book of Sacrifical Prayers So इसमें क्या है This book is divided into two parts पहला पार्ट है क्रिश्न क्रिश्न यजुर और इसका दूसरा पार्ट आजाता है शुक्ल यजुर वेद शुक्ल यजुर वेद ठीक है पहला है क्रिश्न यजुर वेद तो दो हिस्तों में इसको डिवाइड किया गया है और इसमें आपको इतना ही काफी examination point of view से Next type जो है Next वेद जो है वो है अथर्ववेद अथर्ववेद इसको बोला जाता है Book of Magical Formula Book of Magical Formula So इस बुक में क्या है जितने भी charms है जितने भी spellings है evils है, diseases है वो सब इसके अंदर आती है Simple language में बोलू आप लोगोंने आयुर वेदा का नाम जरूर सुना होगा आप लोगोंने आयुर वेदा सुना होगा जिसमें की home remedies होती है तो ये सारी चीजें अथर्व वेद के अंदर लिखी हुई है अगर किसी को कोई बड़ी सी बिमारी है और उस बिमारी का solution हमें चाहिए तो इन सभी वेद में से आपको कौन सा वेद पढ़ना हो सकता है तो उसके लिए आपको अथर्व वेद पढ़ना होगा इस तरह के questions exam में आते हैं तो ये basic चीजें है examination point of view से अगर मैं बताऊं तो 2022 की ही एक shift में ये question आया था कि आयुर वेदा किस वेद में है अगर हमें मंत्र पढ़ने है हमारे जो sanskriti के अंदर मंत्र है वो किस वेद में हमें मिलेंगे या फिर अगर हमें सरगम के बारे में जानना है तो वो हमें किस वेद के अंदर मिलेंगे तो ये basic से चीजें हैं जो कि आपको जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है इसके बाद हमने जैसे कि यहाँ पर बात की थी उपनिशद के बारे में तो मैंने आपको बताया था कि टोटल हमारे पास 108 उपनिशद होते हैं तो ये 108 उपनिशद के अंदर और क्या-क्या चीज़े होती हैं ये मैं आपको बताती हूँ अर एक पॉइंट को नोट कर लीजिए तो उपनिशद दे आर फिलोसिफिकल इन नेचर दे आर फिलोसिफिकल इन नेचर और इनको विदानता भी बोला जाता है इसको विदानता बोला जाता है टोटल इसके अंदर 108 नंबर के उपनिशद होते हैं And oldest उपनिशद इसमें कौन सा है? ये आप लोगों के लिए मैंने एक homework question दे दिया. मेरा जो complete full syllabus lecture series है, उसमें मैंने ये चीज़ discuss की है, कि उपनिशद में जो सबसे oldest, सबसे पुराना उपनिशद है, उसका क्या नाम है? ये एक previous year question है, जो कि लगभग हर साल पूछा जाता है. उसके बाद एक और important topic ये और हम लोग बढ़ते हैं. So, इस topic का नाम है विदांगास. जरूर इसको आप लोग note कर लीजिए, जैसे मर्जी याद रखिये, वो आप लोगों को याद रखना ही है, क्योंकि एक्जाम में इससे question आते ही है. Correct, तो यहाँ पर हमारे पास विदांगास आते हैं. विदांगास total six होते हैं. देखें, जिसमें कि पहला आता है शिक्षा. शिक्षा का मितलब आप सभी को बता होगा. दूसरा विदांगा क्या आता है? प्रतिशाख्या. यह क्या है? यह fenotics का सबसे पुराना text है. यह text का format है, text का type है. इसको भी दो हिस्सों में divide किया जाता है generally. और उसके बाद अगर हम लोग तीसरे की बात करें, वो है निरुकता. निरुकता, ठीके? Then we have चंद, जिसको चंदा भी लिख सकते हो, चंद, इसका मतलब होता है matrix. यह मैंने आप लोगों को अभी बिताया था. Next ना जाता है, इसको आप इस तरह से लिख सकते हो, चंद सुत्राज. चंद सुत्राज. चंद सुत्राज क्या है? It was written by PINGAL. जो की एक famous text है, आप लोगों ने जरूर PINGAL के बारे में सुना होगा. इसकी spelling ऐसे होगी, PINGAL. ठीके? यह एक famous text है, जिसमें की चंद सुत्रा को लिखा गया है. उसके बाद आजाता है, जोतिश. जोतिश, आप लोगों ने जरूर सुनोंगे, important है. Next, अगर हम लोग अगले टॉपिक की बात करें, तो वो आजाता है, बुद्धिस्ट पीरियड. तो बुद्धिस्ट पीरियड में हमने देखा था, कि 600 इसापूर्ग से 1200 इसापूर्ग तक का यह समय था. तो बुद्धिस्ट पीरियड के साथ, हम जैनिजम के बारे में पढ़ते हैं पहले, जो कि जादा important है. नहीं चलो, बुद्धिस्ट पीरियड देख लेते हैं, बुद्धिस्ट पीरियड में ये students, कुछ universities आती हैं, famous universities हैं, जैसे कि पहली है नालंदा यूनिवर्सिटी, कहां पे हैं? बिहार में है, उसके बाद आ जाती है, ओदन्त पूरी, ओदन्त पूरी ये भी बिहार में है, इन सभी के बारे में हम आगे डिटेल में डिस्कूस करेंगे कि क्या इनके major subjects हैं ये यूनिवर्सिटी इस फेमस हैं, उसके बाद आ जाता है, सोमापूरी, जगादा, जगादा यूनिवर्सिटी भी बिंगॉल में है, एंड लास्ट यूनिवर्सिटी है, बललभी, बललभी यूनिवर्सिटी गुजरात के अंदर है, ठीके, सो बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी हैं, जो कि बुद्धिस्ट period के समय पे बनी थी उसके बाद अगर हम जैनिजम की बात करें जैन धरम की बात करें तो उस समय पे जैन धरम में किस तरह से काम होता था जैन धरम में कुछ types के knowledge दिये जाते थे ठीक है जिसमें कि पहला था मती जनना बहुत important है, बहुत ही जादा important है मती जनना में क्या होता था? जो भी हमारे sense organs sense organ क्या होगे? जिससे हम समझ सकते हैं चीजों को नांक, आंक, touch वाली feel जो होती है ये सब चीजें समझने के बारे में मती जनना के अंदर बताया जाता था दूसरा आ जाता है शुती जनना शुती मतलब सुनना ठीक है? जो सुनी-सुनाई बाते होती है बहुत सी चीजें आपने अपने पेरेंट से सुनी होंगी चाहें आपने वो अभी तक देखी नहीं है तो वो सब चीजें सच होती है ये जैनिजम की शुती जनना के अंदर बोला गया था तीसरा नौलेज होता है अवधी जनना अवधी जनना यानि कि समय के साथ साथ जो चीजें हम सीखते हैं चौथा है इसमें मना पर्याय जनना मना पर्याय जनना यानि कि telepathic knowledge हम बोलते हैं न कि अच्छा जैसे हमारे घर पे आज कोई guest आ गए तो मैं बोलती हूँ कि अच्छा आज मुझे कुछ feel हो रहा था कि कोई guest घर पे आने वाली है या फिर किसी friend का phone आ जाता है तो हम बोलते हैं कि हाँ आज मैं तुझे ही याद कर रही थी तो यह क्या होता है मनन जनना यानि कि मन में हमने कुछ सोचा हमारे मन में कोई feeling आई और वो सच हो गया उसके बाद पांचवा टाइप आ जाता है इसमें केवल जनना केवल जनना जो की temporary knowledge होता है यहां तक के concepts आप लोगों के बिल्कुल clear हो गए है इतने में अगर आप लोगों को कोई doubt है तो आप अभी तक इस वीडियो को repeat करके देख सकते हो मुझे comment करके बिता सकते हो अभी तक किसी topic में आपको लगता है कि detail में में को एक और session लेना चाहिए तो आप मुझे comment कर दीजिए उसी particular topic पर मैं detail में आपके लिए एक वीडियो ले करके आऊंगी correct तो यहां तक के concepts आपके जो भी है मुझे comment जरूर जरूर कीजेगा ठीक है so next अगर हम लोग बात करें जैसे कि हम Vedic literature की बात कर रहे थे हमने यहां पर यह सारी चीजें पढ़ ली है अब हम बात करते हैं important and famous universities की जो की ancient universities हैं India की correct so ancient universities में सबसे पहली आती है तक्षिला university जो की world की सबसे पहली university है it is one of the re-owned ancient university of India located in the city तक्षिला ठीक है so तक्षिला जो है एक city का नाम था जिसके नाम पर यह तक्षिला university रखी थी the information about तक्षिला is first given from वालमी की रमायन आप लोगों ने वालमी की रमायन के बारे में जरूर सुना होगा तो उन्होंने ही तक्षिला university के बारे में सबसे पहले information दी थी exam में यह question जरूर जरूर पूछा जाएगा ठीक है यहाँ पर देखोगे it is mentioned in buddhist literature मैंने आपको बताया था कि buddhist period के दौरान यह बनी थी इसको पाकिस्तान के एक डिस्टिक में आ चुका है जिसे आपको पता ही है कि आजादी से पहले इंडिया पाकिस्तान एक ही हुआ करते थे तो यह university इंडिया में count हुआ करती थी बट आजादी के बाद इसको पाकिस्तान में shift हो गई है यह पाकिस्तान के area में आ गई है यहाँ पे it is particularly known for some important subjects like scriptures, law, medicine, astronomy, Hindi medium students यहाँ पे देख सकते हैं military science and 18 silps or arts तो यहाँ पे जैसे कि science, medicine इन चीजों के लिए यह famous थी यह वाली statement exam में बहुत बार ऐसी की ऐसी पूछी गई है अगर हम बात करें it is believed that over 10,000 students from China babylon and Greece in addition to Indian students studied there so बहुत famous लोग थे 10,000 से जादा बच्चे यहाँ से pass out हुए थे उस समय में जो कि और भी countries के अंदर आये थे और भी countries से यहाँ पे पढ़ने के लिए आये थे यह तक्षिला यूनिवर्सिटी का एक previous year question है इसमें पूछा गया है तक्षिला and ancient center for higher learning in India was declared as a heritage site by UNESCO Inn so heritage site असको कब गोशित कर दिया गया है वो इसका correct answer है 1980 तो आपको तक्षिला की history का बस एक question पता होना चाहिए और भी थोड़ा देख सकते हो and उसमें कौन से subjects पढ़ाई चाते थे आप वो कहां पर है यह आपको पता होना चाहिए अगर हम कुछ famous personalities की बात करें कुछ बहुत ही famous लोगों की बात करें जो कि तक्षिला यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए थे तो उसमें पहला नाम आता है grammarian grammarian panini यह आपने जरूर नाम सुना होगा grammarian panini दूसरा आजाता है cotilia cotilia जो है वो इसी से पढ़े थे चंदरगुप्त मौर्य चंदरगुप्त मौर्य भी तक्षिला यूनिवर्सिटी से ही पढ़े हुए थे इस तरह से आप देख सकते हो कितनी फेमस यूनिवर्सिटी यह उस समय पे हुआ करती थी then we have second university जिसका नाम है मिथिला मिथिला यूनिवर्सिटी मिथिला is a geographical and cultural region of the Indian subcontinent bounded by Mahananda river in the east the gangs in the south and Gandaki river in the west and by the foothills of the Himalayas in the north it comprises certain parts of Bihar and Jharkhand and some part of eastern Therai of Nepal so यहाँ पे अगर हम लोग देखे so यह university कुछ Bihar, कुछ Jharkhand and Nepal के section के अंदर आती है and इस university मे literature, fine arts, science scriptures, veds नियाय शास्त्र और यह सब चीज़ें पढ़ाई जाती थी two subjects that became popular in this university वो क्या थे? वो सबसे पहला subject था नियाये जो कि इस university का एक हम बोलते हैं हर एक university के एक speciality होती है वैसे ही Mithila university के speciality नियाये थी and तरक शास्त्र था तरक शास्त्र ठीक है? यानि की logic ये दोनों के लिए Mithila university बहुत ही famous मानी जाती थी then we have तेलहारा university तो तेलहारा क्या है? तेलहारा एक village है नालंदा बिहार में एक नालंदा नाम की जगह है उस सी के अंदर एक village का नाम है तेलहारा जहांपे ये university है and it was the site of a Buddhist monastery in ancient India so किसी समाने में ये बहुत लोगों का मठ स्थान माना जाता था it is located near to नालंदा university तो इसके बारे में हम अभी आगे देखेंगे तेलहारा कुट भी तिलास अकीरा तो ये important नहीं है आप रस ये देख लीजे तेलहारा university was older than नालंदा and Vikramshila university तो ये देखो हम सोचते थे कि नालंदा और Vikramshila पुरानी है लेकिन उनसे भी पुरानी है तेलहारा university ये बहुत जादे important तो नहीं है बट आपको थोड़ा सा knowledge होना चाहिए कि कई बार exam में बस इतना सा पूछा जा सकता है तेलहारा पुरानी है ये नालंदा ये विक्रमshila तो इस point of view से ये important है otherwise ये university के बारे में जादा पढ़ने की जरूरत नहीं है तो आपको पता है जो कश्मीर का कुछ पार्ट पाकिस्तान में है उसमें ये आता है उसमें ये university आती है it is believed that it was established in 237 Isapur during the region of Emperor Ashoka so Ashoka के समय पे ये university बनी थी text written by Panini and other grammarians were stored in this place तो ये सब चीज़े इसके अंदर आती है ये भी सादा important नहीं है बस इतना knowledge काफी है then we have most important unit जिसका नाम है नालंदा university most important university है ये so नालंदा was one of the famous universities of ancient India and historic center of higher learning in Bihar, India इसके अलावा it was primarily dedicated to Buddhist studies but it also provide education in fine arts, medicine, maths, astronomy, politics and other arts of battle so ये सारी चीज़े नालंदा university में पढ़ाई जाती है अगर इसमें हम बात करें इसमें बहुत जादा दूसरी country के students पर आते थे जैसे चाइना, ग्रीज, तिबित यहां के बहुत से students नालंदा university में पढ़े है and क्योंकि ये एक पुराने जमाने की एक एतिहासिक university है प्राचीन भारत की university है फिर भी उस समय यहां पे mission के लिए इतना जादा जोर रहता था कि उस समय भे भी यहां पे entrance examination हुआ करते थे and education, entrance examination हुआ करते थे and इसमें जो education थी वो बिलकुल free of cost थी बिलकुल मुफ्त में यहां पे बच्चों को शिक्षा दी जाती थी and इसमें subject कौन-कौन से पढ़ाय जाते थे इसमें बुद्धिजम पढ़ाया जाता था वेद पढ़ाया जाते थे logic, sanskrit, grammar, medicine and इस तरह के सारे subjects यहां पे पढ़ाया जाते थे इसके अलावा students आप लोगों ने एक नाम जरूर सुना होगा जो की है बक्तियार यह एक ही है ठीक है बक्तियार खिलजी बक्तियार खिलजी का नाम आपने सुना होगा बक्तियार खिलजी ने नालंदा यूनिवर्सिटी को बिलकुल destroy कर दिया था बट यह उस समय पे बहुत फेमस हुआ करती थी नेक्स्ट यहां पे देख सकते हो नालंदा यूनिवर्सिटी से एक इंपोर्टेंट क्वेशन है जो की PYQ है एक्जाम में पूछा गया था इसमें direct proof or statement है आप क्वेशन को पढ़ लीजेगा मैं answer आपको बता रही हूँ directly अगर समझ आ गया है तो भी मुझे comment कीजिए students अगर आपको ये session पसंद आ रहा है और आप चाहते हो कि मैं इसको continue रखूँ तो please मुझे comment कीजिए मैं definitely आप सभी students के request को हमेशा की तरह पूरा करूँगी अगर आपको लगता है कि कोई और topic भी इसमें include होना चाहिए तो भी मुझे आप comment करके बता सकते हो next unit we have Odantapuri University so it was set up in Odantapuri जो कि बिहार में है Buddhist Maha Vihara जो है ये university है and it was founded by the Pala Emperor Gopala 1 in the 8th century 8th century में ये बनी थी बससमें इतना याद रख लीजिए and the university attracted students from so many countries and that was attained by Nalanda और Vikramshila University then we have one more university that is Vikramshila important है ये भी Vikramshila is mostly known as Tibitian sources exam में ये statement as it is आती है कि Tibitians की university किसको बोला जाता है या उससे related study कहां पे होती है तो वो है Vikramshila particularly the works of Taranta 16th to 17th century Tibitian monk historian logic, veda, astronomy, urban development, law, grammar, philosophy ये सारी चीजें इस university के अंदर पढ़ाई जाती थी Vikramshila university के founder कौन है? इसके founder है धरम पाल important question है ठीके? तो ये कुछ important university थी जो की आपको definitely exam में पूछी ही जाएंगी at any cost then we have next topic next topic जो है इसका नाम क्या है? इसका नाम है new national education policy जिसको NEP 2020 के नाम से जाना जाता है अब ये topic हर साल exam में आता है इसमें से दो questions जरूर पूछे जाते हैं लेकिन ये topic बहुत बढ़ा है तो मैंने इसको यहाँ पे कबर नहीं किया है already topic पे separate video में आपके लेकर आई हूँ जिसका link आपको description box में मिल जाएगा जरूर उस video को देखिए and मुझे comment करके बताईए कि आपको वो session पसंद आया कोई doubt रहेगा तो भी आप उस video के नीचे मुझे comment करके बता सकते हो इसके बाद next बढ़ते हैं important topic है ये बहे कि regularity regulatory bodies कौन सी है higher education में so higher education को बहतर बनाने के लिए कुछ commission कुछ bodies बनाई दी जिनके अपने-पने responsibilities होती है उसमें सबसे पहला आता है ICHR का नाम so ICHR मतलब Indian Council of Historical Research ये क्या है ये एक autonomous body है यानि की स्वायत निकाय है ministry of education के अंदर ही आता है it provides financial assistance to historians and scholars through grants, fellowship and symposia तो ये क्या करता है जो भी इतिहासकार होते हैं जो history पे research continuously करते रहते हैं उनको ये grant देता है कुछ fellowship देता है कुछ fund देता है कुछ पैसे देता है ताकि वो easily research कर सके its headquarter is in Delhi with regional centers in Pune, Maharashtra Bengaluru Karnatka and Guwahati Assam its first chairman was the historian Ram Sharant Sharma तो ये खुद एक historian थे इसलिए यहाँ पे देख सकते हो कि ये किस तरह से बहुत सारे इतिहास कारों को और जादा motivate करते हैं कि वो research करते रहें इसका objective क्या है इसका objective ये है कि जो भी इतिहास कार है वो इकठे होकर बहुत से research करें जिससे कि और भी जादा हमारे देश का नाम बढ़ सकता है और आपको बता ही होगा कि research जितनी जादा होती जाएगी उतना जादा development भी होता रहता है और साथ ही ये scientific and objective history को एक national level पर direction देने में भी मदद करता है second है हमारे पास AICTE All India Council for Technical Education ये क्या है ये statutory body है यानि कि विधानिक निकाय है और ये एक national level council है जो कि technical education पर ध्यान देता है अब देको हमारे इंडिया की ही अगर हम बात करें तो बहुत से technical courses होते है उन technical courses का क्या syllabus होना चाहिए किस तरह से उसको आगे बढ़ावा दिया जाना चाहिए तो उन सब चीज़ों को manage करने उन सब चीज़ों को handle करने के लिए responsible है AI CTE जो कि examination point of view से important topic है तो पहले ये क्या था एक advisory body था अब ये बन चुका है statutory body तो इस तरह के questions में देखो आप लोगों को statement based questions आते हैं अगर आपको पता है statement based questions कैसे होते हैं तो बहुत अच्छी बात है तो मैं इससे देखो आपके ला NTA concept clear करता है कि statement देगा तो concept clear होंगे clear होंगे आपके तभी आपको उसका correct answer दे सकते हो अगर आपको नहीं पता कि statement based questions कैसे होते हैं कैसे उनको solve किया जाता है तो आप description box देखिए वहाँ पर एक video का link मैंने दिया हुआ है या फिर मुझे comment कर दीजिए मैं separately आपके साथ link share कर दूँगी तो आपको idea हो जाएगा कि कैसे questions यहां से पूछे चाते हैं जो कि statement based होते हैं AICTE was given statutory status by act of parliament and it is responsible for proper planning coordinated development of India's technical education and management education system इसका headquarter है Delhi में इस तरह के headquarter वाली important होती है statements exam में पूछी जाती है करें and इसकी objectives की पात करें इसका objective होता है अपनी technical education का अच्छे से plan करना फिर उसको formulate करना जो plan किया है उसको implement करना उसके बाद उसका maintenance का ध्यान रखना उसकी जो standards है उसके जो norms है norms का मतलब होता है rules regulations ठीक है education की जो quality है and जो उसका हम accreditation देते है उन सब चीजों का ध्यान रखना ही एक major focus है AICTE का next आज आता है ICSSR जुक्स का नाम है Indian Council for Social Science Research इसके नाम से पता चल रहा है कि social science related कोई भी research अगर करते हैं तो उसको handle करना उसको manage करना इस department का role होता है तो ये national body है overseeing research in social sciences in India and 1969 में इसको establish किया गया था इसका headquarter भी कहा है New Delhi में ही है the council formally became active in July 1981 तो देखो ये बन तो गई थी 1969 में लेकिन 1981 में ये officially activate कर दी गई थी July वाले मन्त में निक्स्ट आजाता है UGC जो कि एक सबसे जादा important topic है exam हमारा नाम है NTA UGC net तो इसमें UGC के question आना जाहिर सी बात है so UGC के full form University Grant Commission it is a statutory body ठीके statutory body है अगर आपको पता है कि statutory body क्या होती है तो मुझे comment करके जरूर बताइए ताकि और बच्चों को भी इसमें मदद हो जाए विधानिक निकाय है ये ये ministry of education के अंदर आता है जिसको पहले MHRD के नाम से जाना जाता था अब उसका नाम ministry of education हो गया है it is charged with coordination, maintenance, determination of higher education standards so higher education इंडिया में जो है उसके सारे काम को coordinate करना उसको अच्छे से ध्यान रखना काम जो हो रहा है वो सही हो रहा है उससे फायदा students को होता है की नहीं होता है ये सब चीजों का ध्यान रखना इसका भी headquarter New Delhi में है and six regional center है पूने, Bhopal, Kolkata, Hyderabad, Govahati and Bangalore a proposal to replace it with another new regulatory body called HECI तो इसको एक नहीं regulatory body से replace करने का proposal आ चुका है जिसका नाम है HECI under the consideration by government of India so government of India का ही a decision है कि इसको इस तरह से change कर दिया जा सकता है then we have जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो वही है UGC के बारे में ही हमने यहां पर लिखा हुआ है इसके important centers है head office New Delhi छोटे-छोटे offices यान की regional offices कहां पर है in six cities में है अब आते हैं अगले topic की और जिसमें हम बात करने वाले है characterization of universities के बारे में so universities को किस तरह से characterize किया गया है किस तरह से उनको अलगलग हिसों में divide कर दिया गया है यह हम देखेंगे तो सबसे पहले आता है central university, state university, private then deemed to be universities तो total इंडिया में 48 central है 392 state है 317 private universities है and 125 deemed to be universities है total 800 80 universities इंडिया में running है इस समय पे इसके अलाबा कुछ important points हैं जो कि you just in it examination के लिए students आप सभी को पता होना बहुत ही जादा जरूरी है so यहाँ पे अगर हम लोग देखें सबसे पहले the state with most universities so राजस्तान में सबसे जादा universities है total 76 कौन से state में सबसे जादा deemed to be universities है deemed to be universities होते है जो कि वो खुद से ही इनका curriculum, इनका syllabus, इनका हर एक pattern वगरा design करते है तब मिलनाडू जिसमें के 28 universities है उत्तरप्रदेश और गुजराथ have most state universities 28, राजस्तान has most private universities, total 46 ठीक है तो 76 में से 46 तो देखो राजस्तान में private universities ही है उत्तरप्रदेश में total 6 central universities है examination के रिए ये वाली slide आपकी बहुत जादा important है, इसको आप note कर लीजे तो यहाँ पर आप देख सकते हो central university से related a question है इसमें समझने जैसा कुछ भी नहीं है बस direct definitions है कि central university कैसे काम करती है क्या-क्या responsibilities होती है and answer भी मैंने mention किया हुआ है so next topic आता है polity and governance जिसमें कि हम Indian constitution यानि की भारतिय संविधान के बारे में सबसे पहले बात करेंगे Indian constitution is a comprehensive document containing details with the objective of providing stable and fair governance to its people and it starts with the preamble beginning statement promising justice liberty, equality and fraternity three new words have been added to it socialist, secular and integrity so ये तो basic चीज़ें थी अगर हम लोग detail में बात करें so Indian constitution में exam के लिए क्या important है ये मैं बताती हूँ so इसमें total 448 articles है जिसको की 25 हिस्सों में divide किया गया है and 12 schedules है and there are total 103 amendments that have been made and originally it comprises of 395 articles in 22 parts and 8 schedules तो ये जो numbers है ये वाला जो point है ये आप लोग जरूर note कर लीजिए exam में 100% यहां से statement पूछी जाती है ठीके Indian constitution क्या है पूरे world में सबसे लंबा constitution and lengthiest constitution है Indian constitution and the idea to frame the constitution of India was first suggested by communist leader M.N. Roy तो इसको idea किसने दिया था constitution बनाने का M.N. Roy ने ये idea दिया था इसके अलावा अगर हम लोग बात करें prominent members की prominent members of the constituents or committees of the constitution assembly who framed the constitution simple से language में बोलते हैं कि Indian constitution को बनाने में कौन से वो members है जिनकी कमेटे बनी हुई थी जिनका इसमें बहुत बड़ा हाथ है तो सबसे पहला नाम तो आप लोगोंने जरूर सुना होगा क्या नाम है मेरे ये बोलने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप सभी comment जरूर कर दीजिए वो नाम है B.R. अम्बेदकर Dr. भीम राव अम्बेदकर ठीक है drafting committee के member थे ये उसके बाद आता है जवाहर लाल लहरू जी का नाम Union Power Committee Union Constitution Committee and State Committee इनके अंदर आती थी ठीक है तीसरा नाम आजाता है राजिंदर परसाद का Rules और Procedures जो थे committee के वो सब इस category में आते थे और उसके बाद आजाता है सरदार पटेल तो ये चार नाम है जो कि examination point of view से बहुत important है आपको ये याद रखना जरूरी है ठीक है इसके अलावा अगर थोड़ा सा मैं आपको ये भी पिता देना चाहती हूँ कि हमारा जो constitution है उसका source कौन कौन सा है कहां कहां से उसका idea आया कहां कहां से उसमें मदद मिली तो पहला है government of India act 1935 ठीक है उसके वाद British constitution then we have US constitution Irish constitution Canadian constitution French constitution ये सब उसमें आड होए थे correct so इसमें इतना ही मैं अभी आप लोगों को फिलहाल बताना चाहती हूँ next अगर हम बात करते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया NEP 2020 पर अल्रेड़ी एक वीडियो बन चुकी है description box में चेक कर लीजे similarly times higher education world university ranking and NIRF ranking जो है ये हम लोगों ने discuss किया है and अगर आप चाहते हो कि latest video भी मैं इस पर लेकर के आऊ जो कि important topic है rankings से related हमेशा exam equation आते हैं ठीक है so ये current affair के अंदर count किया जाता है जो कि हम definitely जल्दी से जल्दी आपके साथ share करेंगे then we have next topic जो कि हमारा आज का last and important topic है government schemes to improve the education so government ने कौन-कौन सी schemes बनाई है जिसे कि education को improve किया जा सकता है so पहली scheme का नाम है समग्र शिक्षा ठीक है समग्र शिक्षा क्या है क्यों बनाया गया कब बनाया गया ये मैं आपको बताती है so it subsumes three centrally sponsored scheme तीन schemes को मिला करके एक बनाया गया है समग्र शिक्षा तो सबसे पहली scheme आती है इसके अंदर SSE यानि कि सर्व शिक्षा अभियान दूसरी आती है RMSE जिसका मतलब है राश्ट्रियम अध्यमिक शिक्षा अभियान तीसरी आती है TE यानि कि teacher education तो ये तीनों के combination से समग्र शिक्षा को बनाया गया है तो प्री स्कूल से लेकर के क्लास 12 तक के बच्चों को इसमें रखा गया है कैसे स्कूल इस शिक्षा को बहतर बनाया जाए इस पे ध्यान दिया जाएगा इसके अंदर तीन ती पे ध्यान दिया जाएगा पहला ती है teacher और दूसरा ती है technology correct next we have right to education act the act was amended in 2017 to ensure that all teachers acquire the minimum qualification prescribed under this act यानि कि हर एक इंसान जो शिक्षक बनना चाहता है उनके पास एक प्रॉपर क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ये इस एक्ट के अंदर रखा गया है एंडिसी चीज़ पे ध्यान दिया जाता है निक्स आजाता है नवोदे विद्याले नवोदे विद्याले स्कीम प्रोवाइड फॉर ओपनिंग और वन जवाहर नवोदे विद्याले इन इच डिस्टिक आफ दि कंट्री तो ओवर्यॉल इंडिया में कितने सारे स्टेट्स है हर एक स्टेट के इंदर कितनी सारे डिस्टिक्स है लगबग हर एक district में एक जवाहर नवोदे विद्याले होना चाहिए ये scheme के लिए नवोदे विद्याले नाम की scheme बनाई गई है अब इसमें confuse मत हो ये, school का नाम भी ये है, scheme का नाम भी यही है ठीक है, जिससे के rural talent को जो है equal level की quality education हम provide करा सकते है और साथ ही यहाँ पे जो बच्चे गरीब घर से हैं, जो की अच्छे हैं पढ़ाई में उन लोगों को residential education दी जाती है आपको पता है कि यहाँ पे बच्चों को hostel में रखा जाता है नेक्स्ट वी हैव निश्ठा, निश्ठा की full form है National Initiative for School Heads and Teachers Holistic Advancement तो इस अंडर centrally sponsored scheme of समग्र शिक्षा, तो समग्र शिक्षा के अंदर ही यह scheme आती है and it aims at building the capabilities of around 42 lakh teachers तो इसके अंदर total 42 lakh teachers को include किया जाएगा head of schools जो है, जो principal होते है school के, faculty members को add किया जाएगा different different blocks के and फिर एक समग्र शिक्षा, program और यह मिला करके एक बहुत ही अच्छा school education यहाँ पर बनाया जाएगा National Curriculum Framework National Curriculum Framework promotes joyful learning through cultural activities, art, music, dance, role play इनके साथ छोटे-छोटे बच्चों को कैसे पढ़ाया जाएगा, कि उनका entertainment भी होता रहे and वो concept को समझते भी रहे, यह चीज़े इसके अंदर आती है Then we have Pradhan Mantri Innovative Learning Program जिसका नाम है Drup So the program was launched to identify and encourage talented students to enrich their skills and knowledge Dhruv Tara, आपने जरूर सुना होगा, उसी नाम पे यह नाम रखा गया है इसमें क्या है, जुतने भी talented बच्चे है, उनमें क्या talent है कैसे उनके talent को, कई लोग होते हैं कि talented होते हैं, लेकिन उनको एक अच्छा platform नहीं मिल पाता तो कैसे उनके गुण को, उनके talent को आगे बढ़ाया जाए, उन बच्चों को बढ़ावा दिया जाए ताकि उनकी भी तरक्की हो, देश की भी तरक्की हो इसके लिए प्रधान मंत्री innovative learning program बनाया गया है इसमें किसी के पास कोई भी innovative यानि की नवोनमेशी plans अगर है जिससे की education को बहतर बनाया जा सकता है, तो वो सारे plans हम government को बता सकते हैं अगर government उनको implement करती है, तो वो बहुत अच्छा हो जाता है निक्स आता है new education policy जो की 2020 में बनी थी इसमें आप लोगों को पता है कि 10 plus 2 format को close कर दिया गया है हर एक student को एक बहतर higher education देने का मौका यहाँ पे दिया गया है इसके अंदर 10 plus 2 को हटा करके 5 plus 3 plus 3 plus 4 format को लाया गया है और जैसे कि मैंने आपको बताया, new education policy पे एक separate video मैंने अलरड़ी बनाई है जिसका link description box में available है तो आप वहाँ पर उसको जा करके जरूर देख लीजेगा इसके अंदर बहुत से ऐसे initiatives ले गए हैं जिनको की सरकार ने अभी use करना, मतलब की implement करना शुरू कर दिया है जो कि already 2023 से 2025 से implement हो चुके है और बहुत से ऐसे इसमें rules और regulations ऐसे हैं जिसको की अभी तक सरकार ने implement नहीं किया है लेकिन वो जल्द ही implement करेंगे जैसे कि कुछ target हैं जो की 2022 तक पूरे कर देने हैं कुछ target ऐसे हैं जो की 2025-2022 से शुरू होने वाले थे इस तरह से सबसे ची बात इस new education policy की मैं आपको यह बता देना चाहती हूँ जैसे कि अगर एक student माल लीजिए अपना first semester ABC नाम के college से करता है and by chance उट स्टूडेंट के parents की कहीं पर transfer हो जाती है उनको अपनी state या city से बाहर जाना पड़ता है तो उनको अपना दूसरा semester second XYZ university से करने का पूरा अधिकार है पहले क्या होता था बच्चे ने first semester किया second में अगर कहीं और जाना पड़े तो उनका साल पूरा waste होता था उनको हमेशा first year से ही entry मिलती थी बट अब ये चीज़ को हटा दिया गया है overall इंडिया में education के same नियम रहेंगे equal level की quality education सबको दी जाएगी फिर आप इंडिया में कहीं भी course कर सकते हो आपको same ही benefits वहाँ पे मिलेंगे ऐसा नहीं है कि किसी university में different syllabus है किसी university में different syllabus है तो ये major focus है new education policy का इसी के साथ students आपको बता दूँ कि UGCN paper 1 preparation के लिए हमने crash course launch किया है जैसे कि आप हमारे ये one hour session देख रहे हो तो इस crash course में भी हम इसी तरह से आपको पढ़ाएंगे इसमें हम आपको 100% selection की guarantee देते हैं जिसमें के daily live lectures आपको मिलेंगे English students and Hindi students दोनों को separate lectures हम देते हैं full syllabus video lecture 60 plus mock test last 10 year question paper with solution full syllabus notes and 2000 plus MCQ question bank यहाँ पे आपको मिलेंगे जिसमें हर question के answer के साथ detail में आपको explanation भी देते हैं इस crash course के लिए आपको fees pay करनी है सिरफ 3200 rupees जिसको लगातार आप एक साल तक use कर सकते हो and इसको join करने के लिए screen पर दिये गए किसी भी एक number पर whatsapp की मदद easily आप लोग contact करके अपने dream की और हमारी मदद से पहला कदम रख सकते हो and इसमें हम आपको 100% ये guarantee देते हैं कि 2023 में आपका selection जरूर हो जाएगा तो आज के लिए सरफ इतना ही thank you so much for watching this video and I wish you all the very best